लाइफ के लगे पड़े हैं, पढ़ाई नहीं हो पा रही है, करियर का नहीं पता है, जॉब का नहीं पता है, बिजनेस का नहीं पता। अगर ये सब चीज़ें हैं भी तब भी इसमें दिमाग नहीं लग पा रहा है, स्ट्रैटेजी नहीं बन पाती है, मन इधर उधर होता है, भटकता हुआ रहता है, फैमिली इश्यूज है, रिलेशनशिप इश्यूज है। हाय, मेरा नाम है Shikhar Chaudhary and I am founder and educator of the Shikhshit talks. अब हम इस लेक्चर के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम आपकी इन सारी प्रॉब्लमों का छह पॉइंटों के अंदर सारा समाधान निकाल देंगे। पर आपको एक चीज़ प्रॉमिस करनी पड़ेगी कि जो जो चीज़ें मैं बताऊंगा ना, उन सब चीज़ों को अप्लाई करना पड़ेगा, एग्जीक्यूट करना पड़ेगा और तुमको शिक्षित बनना पड़ेगा, क्योंकि एक शिक्षित व्यक्ति ही और लोगों को शिक्षित कर पाएगा। और जैसे ही एक इंसान शिक्षित होगा वैसे ही पूरा जो देश है ये शिक्षित होगा। Okay, so here are some six points. आप ये सारे सिक्स पॉइंट्स देख सकते हो कि आपको अपनी लाइफ आप किस तरीके से फिक्स कर सकते हो, राइट? नाउ ये देखिए, देयर आर सिक्स पॉइंट्स और हम, हम इन छः के छः पॉइंटों पे डिटेल के अंदर बात करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, तो उससे पहले आपको सिर्फ एक चीज़ करना है, आपको ना सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट्स के अंदर नीचे अपनी प्रॉब्लम्स को बता देना, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो जो बने वो आपकी प्रॉब्लम के ऊपर बने और आपके प्रॉब्लम सॉर्ट हो जाए। नाउ पहला चीज़ आता है कि यार mindfulness and presence. What is this mindfulness and presence? जब भी आपको लाइफ जीनी है ना, आपको प्रेजेंट मोमेंट पे जीना है। You have to live your life at a present moment, क्योंकि जब तुम प्रेजेंट मोमेंट में रहे होते हो ना, तब तुम थिंकिंग भी प्रेजेंट मोमेंट में कर रहे होते हो। तब तुम सोचते हो कि यार मुझको इस मोमेंट पे क्या करना है, इस मोमेंट का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट किस तरीके से लेना है। तुम पास्ट के अंदर नहीं होते हो, तुम सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में होते हो। तुम फ्यूचर की चिंता नहीं कर रहे होते हो, तुम सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में रहते हो, तुम सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में एक्शन कर रहे होते हो। क्योंकि जो तुम्हारा सारा जो फोकस होता है ना, तुम्हारा आज के टाइम पे होता है। जब तुम सारा अपना फोकस और एनर्जी अपने सारे आज के टाइम पे लगा दोगे, तब तुम्हारा फ्यूचर बेटर हो पाएगा। इसको हम कहते हैं दैट माइंडफुलनेस, कि आप जो चीज़ कर रहे हो ना, आपको पता होना चाहिए कि यार आप क्यों कर रहे हो, उसका फ्यूचर के अंदर क्या प्रोज होने वाले हैं, क्या कॉन्स होने वाले हैं, क्या नुकसान होने वाले हैं, क्या बेनिफिट होने वाला है। अगर अपने मित्रों के साथ घूम भी रहे हो तब तुमको पता होना चाहिए कि यार क्या बेनिफिट होगा मुझे, क्या क्या नुकसान होगा। कुछ भी चीज़ खा रहे हो आपको पता होना चाहिए कि उसके प्रोज एंड कॉन्स। जब तुम इस तरीके से लाइफ को लोगे ना, थोड़ा सा मुश्किल होता है, तब तुम अपने मैक्सिमम ह्यूमन पोटेंशियल की तरफ बढ़ते हो, तब तुम अपने मैक्सिमम ह्यूमन पोटेंशियल की तरफ बढ़ते हो, राइट। फिर हमारा दूसरा पॉइंट आता है that inner awareness and self discovery. एक बार क्या, inner awareness and self discovery. Now अब तुमको एक पर्टिकुलर चीज पता होनी चाहिए अपने बारे में, तुमको पता होना चाहिए, अपने आप को डिस्कवर करना है। अब अपने आप को डिस्कवर करने का मतलब क्या होता है कि आपको अपने अंदर जाके अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करना है, अपनी अंडरस्टैंडिंग बना के रखनी है, अपने आप को इंट्रोस्पेक्शन के अंदर जाना है कि यार मैं कोई अगर जॉब कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ, बिजनेस कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ, क्या इसका कोई, क्या ये गोल, क्या ये जॉब मेरे लॉन्ग टर्म गोल्स और विजन से अलाइन करती है।
अपने, अपने आप को थॉट्स को एक्सप्लोर करना है कि यार अगर ये पर्टिकुलर नेगेटिव थॉट आ रहा है ना मेरे पास, कि अगर कोई पर्टिकुलर मेरे पास नेगेटिव थॉट आ रहा है तो उसका रूट क्या है, अपने इमोशंस के बारे में पता होना चाहिए। क्योंकि जब तक तुमको अपने इमोशंस के बारे में नहीं पता होगा, तुम्हारे इमोशंस तुम्हारे कंट्रोल के अंदर नहीं आएँगे। और जब तुम्हारे इमोशंस तुम्हारे कंट्रोल के अंदर, अंदर नहीं आएँगे, तब कोई भी आरा गहरा ना तू गहरा तुम्हारा आके फायदा उठा जाएगा, तुम्हारे इमोशंस का कंट्रोल लेके चला जाएगा। और जिस भी इंसान के हाथ में तुम्हारे इमोशंस का कंट्रोल है ना, उस इंसान के हाथ में तुम्हारी पूरी लाइफ का कंट्रोल है। एक बार फिर से, जिस भी इंसान के हाथ में तुम्हारे इमोशंस का कंट्रोल है, उस इंसान के हाथ में तुम्हारी पूरी लाइफ का कंट्रोल है बंधु। तो इस बात को तुमको इस तरीके से समझना है, क्योंकि अगर ये छोटी सी चीज़ तुमने कर ली ना, छोटी सी चीज़ तो मैं नहीं कहूँगा, ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है, तब तुम्हारी लाइफ के आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी, राइट। नाउ तीसरा पॉइंट आता है that acceptance and letting go. अब ये क्या होता है that acceptance and letting go? ये देखो, practice acceptance of yourself, कि अपने आप को यू हैव टू एक्सेप्ट, अपने फ्लॉज को एक्सेप्ट करना, अपने वीकनेस को एक्सेप्ट करना, अपने स्ट्रेंथ को एक्सेप्ट करना, अपने पास्ट को एक्सेप्ट करना है कि ठीक है भाई, जो मेरे साथ होना था वो अब हो गया, अब मैं उससे लर्निंग एक्सट्रैक्ट करूँगा, लर्निंग निकालूँगा उस पास्ट से, उसको प्रेजेंट में लगाऊँगा, जिससे मेरा फ्यूचर बेटर होगा, राइट। और you don't have to feel bad about yourself कि यार मेरे अंदर तो ये कमी है वो कमी, एक्सेप्ट कर लो जितना भी जो भी चीज़ हो रहा है आसपास में। अगर कोई तुम्हारे साथ नेगेटिव है, एक्सेप्ट दिस, चेंज करने की कुछ भी कोशिश मत करो, क्योंकि तुम बाहर वाले को तुम वैसे भी चेंज नहीं कर सकते, just accept that particular thing. अगर कोई जा रहा है जाने दो कि भाई ठीक है तू चला जा, टाटा बाय बाय। अगर कोई आ रहा है आने दो। प्रॉब्लम तब क्रिएट होती है जब तुम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को, एक्सटर्नल लोगों को अपने अकॉर्डिंगली चेंज करने की कोशिश करते हो, पर वो इस लेवल पे, जिस लेवल पे अभी तुम हो, जिस mindset के लेवल पे तुम हो, वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। पर ऐसा नहीं है कि आगे चल के पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तुम कर पाओगे कंट्रोल अपने वर्ड से। सो जस्ट एक्सेप्ट एवरीथिंग और सबको जाने दो, जो चीज़ हो रही है उसको होने दो। बस तुमको एक चीज़ पे फोकस करना है कि यार कौन सी चीज़ मेरे कंट्रोल के अंदर है, कौन सी चीज़ मेरे कंट्रोल के अंदर है और कौन सी चीज़ मेरे कंट्रोल के अंदर नहीं है। ओके, नेक्स्ट आता है meditation एंड साइलेंस। अब ये ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पे ना काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं है कि meditation क्या होता है। देखो अभी मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि तुम्हारी जो स्टेज है, तुम्हारी जो स्टेज है वो या तो तुम स्टूडेंट हो, या तुम जॉब कर रहे हो, या तुम बिजनेस के अंदर हो, या तुम अपने अर्ली ट्वेंटीज़ के अंदर हो, या तुम अपने अर्ली थर्टीज़ के अंदर हो। तो सबसे पहले तुमको मेडिटेट क्या होता है, व्हाट इज meditation? Meditation का मतलब होता है ध्यान लगाना। Meditation का मतलब होता है ध्यान लगाना, पर ध्यान किस पे लगाना? अभी तुमको सिर्फ थॉट्स पर ध्यान लगाना है, अभी तुमको सिर्फ अपने प्रॉब्लम्स पे ध्यान लगाना है। कोई भी लाइफ में प्रॉब्लम है उसको लिख लो, just note that particular problem down, after that think about that problem कि यार इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन निकाल सकता हूँ।
पूछते रहो, जब तक आंसर नहीं मिले तब तक अपने आप से पूछते रहो किस तरीके से निकलेगा, किस तरीके से निकलेगा। अगर तुमको नहीं पता किस तरीके से सॉल्यूशन निकलता है, तुमको नहीं पता, तुम कंफ्यूज हो, तो नीचे बायो के अंदर लिंक दिया हुआ है, just take my consultation. 90% of the time ये होता है कि तुम्हें अपने आप से आंसर मिल जाता है अगर तुम उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम पे ज़्यादा वक्त देते हो, उसके सॉल्यूशन पे ज़्यादा वक्त देते हो। एक बार प्रॉब्लम तुम्हारे पकड़ में आ गई, उस प्रॉब्लम के रूट तक पहुँच जाओ। अभी के लिए ये meditation होता है। तुमको अपने थॉट्स का जो अंदर जो क्लटर लाइक मचा पड़ा है ना, उसको डीक्लटर करना है, सॉर्ट करना है। अपने आप को साइलेंस के अंदर बिठाओ, अकेले बैठ जाया करो, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, 1 घंटा अगर तुम डेली अकेले बैठ रहे हो, अपने थॉट्स के साथ बैठ रहे हो, तब तुमसे ज़्यादा मजबूत इंसान कोई भी नहीं है, क्योंकि उस टाइम पे तुम अपने थॉट्स को ऑब्जर्व कर रहे होगे। अभी तुम्हें डर लगता है अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करने में, तो समझो इन सब चीज़ों करो, राइट। फिर हमारी इसी के साथ, इसी के साथ, इसी के साथ, इसी के साथ हमारा जो फिफ्थ पॉइंट है वो होता है creative expression and authenticity. What is this authenticity, right? तुम अपने आप को क्रिएटिवली कैसे एक्सप्रेस कर पाओगे जब तुम अपने आप को एक्सेप्ट करोगे। इससे पहले वाले पॉइंट में पढ़ा था ना that acceptance, you have to accept yourself. जब तुम अपने आप को एक्सेप्ट करोगे तब तुम ऑथेंटिसिटी के अंदर आओगे। अभी तुमको नहीं पता है तुम्हारे फ्लॉज क्या हैं, तुमने दुनिया को कुछ और दिखा रखा है पर तुम अंदर से हो कुछ और, तब तुम्हारी क्रिएटिविटी भी बाहर नहीं आ, आ पाएगी। जब तुम अपने आप को एक्सेप्ट कर लोगे तब तुम क्रिएटिव बन जाओगे, तब तुम्हारा, तुम जॉब के अंदर हो सकते हो, तुम कोई आर्टिस्ट हो सकते हो, तुम क्रिएटर हो सकते हो, तब वहाँ पर तुम्हारी क्रिएटिविटी निकलेगी। बिना ऑथेंटिक एक्सेप्टेंस के, बिना लेटिंग गो के, बिना meditation के आपकी जो क्रिएटिविटी है वो नहीं निकलेगी, आपकी यूनिकनेस बाहर नहीं निकलेगी। क्योंकि जो ये नेगेटिव थॉट्स होते हैं ना, ये तुम्हारे बैरियर्स बने हुए होते हैं। जो अनक्लटर्ड जो थॉट्स होते हैं, विचार होते हैं तुम्हारे दिमाग में, वो एक बादलों की तरह होते हैं। जब तुम धीरे धीरे उन बादलों को हटाओगे, वैसे ही तुमको आसमान से एक रोशनी दिखाई देगी। तब तुम्हारी जो क्रिएटिविटी है वो डेवलप होने वाली है। आई नो थोड़ा सा मुश्किल है समझने के लिए, पर धीरे धीरे तुम सब समझ जाओगे। नेक्स्ट आता है six, which is a very important thing for your life, which is love and compassion. अब जब मैं लव की बात करता हूँ तब तुम्हारे चिमटे अभी सीधे सारे खड़े हो गए होंगे, भैया अब बात करेंगे ना लव की, अब आएगा ना मजा। पर 99.99% of the people doesn't know what actually love is. You have to understand love. You have to understand love. And what love is, accept the way things are. Accept the way the things are. This is called love. This is called love कि भाई ठीक है, अगर तुम कह रहे हो कि I love that particular person, तब तुम उसको चेंज नहीं करोगे, तुम उसको उसकी सारी चीज़ें एक्सेप्ट करोगे, उसके थॉट्स को एक्सेप्ट करोगे, उसके एक्शंस को एक्सेप्ट करोगे।
अगर कोई सामने वाला इंसान कोई पर्टिकुलर एक्शन कर रहा है और उससे तुमको प्रॉब्लम हो रही है ना, तो तब तुम प्यार के अंदर नहीं हो, तब तुम सिर्फ एक ईगो के अंदर हो, तुम उसको कंट्रोल करना चाह रहे हो। आप कहोगे कि भैया यार दूसरे की, हमको अगर कोई दूसरा गलत कर रहा है तो हमको उस पर भी तो आवाज़ उठानी चाहिए। नहीं उठानी चाहिए। अब क्यों नहीं उठानी चाहिए? अपने आप से पूछो कि कितनी बार तुमने अपने आप के साथ गलत करा है, क्या तुमने तब आवाज़ उठाई? नहीं उठाई। कितनी लाइफ अपनी तुमने सॉर्टेड कर ली? नहीं करी ना। तो just focus on yourself first. अब आप कहोगे कि भैया यार हमको दूसरों पर भी ध्यान देना चाहिए। नहीं देना है अभी। You don't have like unlimited time, तुम्हारे पास सौ साल नहीं है, तुम सिर्फ कुछ ही साल के मेहमान हो। उस उस पर्टिकुलर टाइम के अंदर तुमको अपने आप को समझना है, सेल्फ डिस्कवरी के अंदर जाना है। गौतम बुद्ध इसलिए दूर नहीं चले गए थे, पहले खुद को बदलो, तुमको देख देख के सब बदल जाएंगे। समझ में आया? एंड आई होप ये वीडियो तुम्हारा थोड़ा सा तुम्हारा हेल्प करा होगा थोड़ा सा इस वीडियो ने। और अगर ये वीडियो समझ में आई है तो ऑब्वियसली तुम्हें पता है ना क्या करना है, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, उनको ये सब चीज़ें बतानी है जिनकी लाइफ के अंदर भसड़ मची पड़ी है, और कमेंट्स के अंदर नीचे अपनी प्रॉब्लम लिखनी है जिससे कि हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है तुम्हारी उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के ऊपर हो। समझे बंधु? सो इसी के साथ हम आज का ये लेक्चर खत्म करते हैं। This is about Shikhar Chaudhary. Stay happy, stay humble, stay shikhshit.